सब्सक्राइब कीजिए techno vikrant चैनल को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए। Hello Dosto, techno vikrant में आप सभी का स्वागत है। फाइनली Realme 8i के अंदर realme UI 3.0 का C.02 का अपडेट जो है रोलिंग आउट हो चुका है और इस अपडेट को काफ़ी सारे यूजर ने अपने डिवाइस के ऊपर अपडेट कर लिए हैं। मैं भी इस अपडेट को 10 से 15 दिनों से यूज कर रहा हूं और इस अपडेट का जो टेस्टिंग है काफ़ी अच्छी तरीके से कंप्लीट हो चुका है। और इस वीडियो में इसी अपडेट के बारे में बात करेंगे कि कौन-कौन से फीचर्स देखने को मिलता है, कौन से बग्स देखने को मिलता है और क्या कुछ नए चेंजेस देखने को मिलता है, सभी कुछ बताने वाला हूं दोस्तों, पूरा वीडियो देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर फीचर्स और बग्स के बारे में बात करने से पहले यहाँ पर आप अबाउट सेक्शन चेकआउट कर सकते हैं, जहाँ पर आपको ट्रायल वर्जन देखने को मिलेगा और साथ ही Realme 8i का मॉडल नंबर RMX3151 देखने को मिलता है। साथ ही यहाँ पर सिक्योरिटी सेक्शन की बात करें तो यहाँ पर आपको एंड्रॉयड 12 देखने को मिलता है और मार्च फिफ्थ 2022 के साथ latest enhance Android security patch देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो सिस्टम के अंदर यहाँ पर सिस्टम में काफ़ी सारे बग्स देखने को मिल रहे हैं। अगर आप ऐप्स ओपनिंग क्लोजिंग करते हैं तो उस टाइम पर लेगिंग इशू देखने को मिल रहा है, साथ ही कुछ कुछ ऐप्स में क्रैशिंग इशू देखने को मिल रहा है। तो इस टाइप से बग्स यहाँ पर देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए इस अपडेट के बाद बैटरी परफॉर्मेंस की तो यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं इसका जो बैटरी परफॉर्मेंस है काफ़ी खराब देखने को मिल रहा है। ट्रायल वर्जन के अपडेट के बाद काफ़ी ज़्यादा बैटरी ड्रेनिंग का प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है, साथ ही काफ़ी ज़्यादा हीटिंग का प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। बात की जाए इसके चार्जिंग की तो यहाँ पर काफ़ी स्लो चार्ज देखने को मिलता है। बात की जाए इसके गेम परफॉर्मेंस की तो यहाँ पर जो गेम परफॉर्मेंस है उसमें भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा लेगिंग इशू देखने को मिल रहा है, साथ ही कभी-कभी जो है फ्रेम ड्रॉप इशू भी देखने को मिल रहा है। तो ये ट्रायल वर्जन अपडेट है दोस्तों, जिसमें आपको काफ़ी सारे हीटिंग इशू, लेगिंग इशू और फ्रेम ड्रॉप इशू वगैरह देखने को मिल रहा है। साथ ही कुछ कुछ ऐप्स में क्रैशिंग इशू वगैरह भी देखने को मिल रहा है। ये ट्रायल वर्जन अपडेट है दोस्तों, इसलिए यहाँ पर काफी सारे बग्स देखने को मिल रहा है। ये सभी बग्स जो है आगे आने वाले अपडेट में धीरे-धीरे फिक्स हो जाएगा। लेकिन दोस्तों इस बग्स को फिक्स करने के लिए एक बार सेफ मोड में या रिकवरी मोड में जाकर एक बार रिबूट कर ले। हो सकता है दोस्तों आपका थोड़ा बहुत जो प्रॉब्लम है वो यहाँ पर फिक्स हो जाए। कंफर्म नहीं है लेकिन थोड़ा बहुत फिक्स होने का चांस है। तो आप एक बार रिकवरी मोड में या सेफ मोड में रीस्टार्ट कर ले।
इसके अलावा यहाँ पर न्यू एनिमेशन देखने को मिलता है। जैसे होम स्क्रीन में फोल्डर वगैरह बना है, उसको अगर आप ओपन करते हैं तो काफी क्विक रिस्पॉन्स के साथ न्यू एनिमेशन देखने को मिलता है। अगर आप YouTube को ओपन करते हैं तो यहाँ पर भी जो YouTube का प्ले बटन है वो भी यहाँ पर न्यू एनिमेशन के साथ देखने को मिलता है। ऐप्स ओपनिंग क्लोजिंग है वो भी आपको नए एनिमेशन के साथ देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए फीचर्स की तो वो आपको मिलता है सेटिंग के अंदर साउंड एंड वाइब्रेशन में, हेप्टिक्स एंड टोन्स के अंदर सिस्टम हेप्टिक्स का, जिसे आप ऑन करते हैं तो आपको काफी स्मूथ और काफी हेप्टिक फीडबैक के साथ देखने को मिलेगा, जो कि यहाँ पर टचेस के ऊपर, स्वाइपअप्स के ऊपर और साथ ही बहुत सारे फंक्शन में ये आपको हेप्टिक फीडबैक का परफॉर्मेंस जो है प्रोवाइड कराता है। तो इस फीचर्स को भी यहाँ पर ऐड कर दिया है, जिससे कि आपको काफी स्मूथ और स्टेबल परफॉर्मेंस देखने को मिलता है इस फीचर्स के थ्रू। इसके अलावा बात की जाए अगले फीचर्स की तो वो आपको मिलता है सेटिंग के अंदर नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार का। यहाँ पर दोस्तों जो नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार है वो यहाँ पर पूरे के पूरे चेंज देखने को मिलता है, बाकी डिवाइसेस से थोड़ा अलग देखने को मिलता है, जो कि काफी कूल लुक देखने को मिलता है, काफी अच्छा लगता है दोस्तों। साथ ही यहीं पर आपको बैच का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जैसे ही आप बैच का ऑप्शन क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको नंबर, डॉट या नंबर के साथ में डॉट का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको आइकन्स देखने को मिलता है, जो कि अगर आपको मैसेज वगैरह रिसीव होता है तो उसमें नंबर या डॉट का ऑप्शन देखने को मिलता है, कितना मैसेज रिसीव हुआ करके। तो उस फीचर्स को यहाँ पर काफी अच्छे से ऑप्टिमाइजेशन के साथ न्यू डिजाइन देखने को मिलता है, काफी कूल लुक देखने को मिलता है, साथ में आइकन्स भी देखने को मिल जाता है। तो इस फीचर्स को भी यहाँ पर ऑप्टिमाइज करके बेटर लुक के साथ देखने को मिलता है। इसी के साथ यहाँ पर आपको स्टेटस बार का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आप अपने स्टेटस बार में जो भी आइकन शो कराना चाहते हैं या हाइड कराना चाहते हैं उसको यहाँ पर से ऑन ऑफ कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों यहाँ पर कुछ न्यू फीचर्स को ऐड कर दिया है, जैसे कि जो अगर आप रियल टाइम नेटवर्क की स्पीड है उसको भी यहाँ पर से आप हाइड कर सकते हैं। एच डी वॉइस कॉल है या वो वॉइस कॉल है उसको भी आप यहाँ से हाइड कर सकते हैं। पहले दोस्तों ये रियल टाइम नेटवर्क की स्पीड वगैरह नहीं था, उसको यहाँ पर ऐड कर दिया है। इसी के साथ यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन आइकन्स का फीचर्स देखने को मिल जाता है। जैसे ही आप नोटिफिकेशन आइकन्स को क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको शो आइकन्स करना है या शो नंबर्स करना है, आप यहाँ पर से सेलेक्ट कर सकते हैं। जो कि आपको स्क्रीन ऑफ रहेगा या लॉक स्क्रीन में रहेगा तो उसमें आपको नंबर्स शो कराना है या आइकन शो कराना है, वो यहाँ पर से आप चेंज कर सकते हैं। पहले दोस्तों नॉर्मली ये रहता था, लेकिन यहाँ पर आइकन्स वगैरह जो है ऐड कर दिया है।
इसी के साथ यहाँ पर बैटरी स्टाइल में भी नए ऑप्शन देखने को मिल जाता है, हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल और लूप का, जो कि आप अपने यूजेस के अनुसार यूज कर सकते हैं। पहले हॉरिजॉन्टल था, लेकिन यहाँ पर न्यू आइकन्स के साथ देखने को मिल जाता है। जैसे ही आप सेलेक्ट करते हैं हॉरिजॉन्टल को या वर्टिकल को या लूप को, तो आपको यहाँ पर ऊपर में स्टेटस बार में आइकन्स के साथ न्यू लुक देखने को मिल जाता है। साथ ही दोस्तों आप बैटरी के परसेंटेज को भी ऑन या ऑफ कर सकते हैं। इसके अलावा बात की जाए अगले फीचर्स या चेंज की, तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर home screen and lock screen के अंदर सर्च बार एट बॉटम करके फीचर्स देखने को मिलता था, उसको Realme UI 3.0 के अपडेट के बाद हाइड कर दिया है या फिर रिमूव कर दिया है, वो यहाँ पर अभी देखने को नहीं मिलता है, जिसकी वजह से आप सर्च बार एट बॉटम का फीचर्स जो है यूज नहीं कर पा रहे हैं। तो इस फीचर्स को यहाँ पर से रिमूव कर दिया है। इसी के साथ दोस्तों यहाँ पर आपको न्यू फीचर्स देखने को मिल जाता है लॉक स्क्रीन शॉर्टकट का। यहाँ पर दोस्तों अगर आप लॉक स्क्रीन शॉर्टकट को ओपन करते हैं तो यहाँ पर आपको Google Assistant, Glance for Realme या और भी नए फीचर्स जो है देखने को मिल जाता है। यहाँ पर जो भी आप सेलेक्ट करेंगे वो आपको लॉक स्क्रीन या स्क्रीन ऑफ के टाइम में देखने को मिलेगा। जिस प्रकार आपको कैमरा ऐप्स का शॉर्टकट देखने को मिलता है, जैसे ही फोन का स्क्रीन लॉक होता है तो ठीक उसी प्रकार यहाँ पर देखने को मिलेगा जो आप सेलेक्ट किए रहेंगे। साथ ही अगर आप इसको ऑफ करना चाहते हैं तो आप यहाँ से आप नन भी कर सकते हैं। इसके अलावा बात की जाए अगले फीचर्स या चेंजेस की, तो वो काफ़ी यूजफुल और बेहतरीन फीचर्स हैं दोस्तों, जो कि है डिसेबल ऐप्स का। इस फीचर्स को अगर आप यूज करना चाहते हैं तो सबसे पहले जाना होगा सेटिंग में, फिर नीचे की साइड में ऐप्स के अंदर। जैसे ही ऐप्स के अंदर जाएंगे आपको यहाँ पर डिसेबल ऐप्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसके थ्रू दोस्तों आप कोई से भी ऐप्स को डिसेबल करना चाहते हैं, जैसे यहाँ पर कैमरा ऐप्स को मैं डिसेबल करता हूँ, जैसे ही डिसेबल करेंगे तो यहाँ पर आपको लॉक स्क्रीन मांगेगा, आपका पैटर्न मांगेगा। जैसे ही लॉक ओपन करेंगे आपका जो ऐप्स है वो हाइड हो जाएगा या डिसेबल हो जाएगा। और अगर आप उस ऐप्स को फिर से इनेबल करना चाहते हैं तो आप सेटिंग में जाकर ऐप्स के अंदर डिसेबल ऐप्स से उस ऐप्स को इनेबल भी कर सकते हैं, कुछ इस टाइप से। ये काफी बेहतरीन और यूजफुल फीचर्स जो है देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंजेस या फीचर्स की, तो वो आपको मिलता है सेटिंग के अंदर सिस्टम सेटिंग में वन हैंडेड मोड। यहाँ पर दोस्तों जो वन हैंडेड मोड है आप उसको केवल फुल स्क्रीन गेस्चर मोड में ही यूज कर पाएंगे। अगर आप वर्चुअल बटन या नेविगेशन बटन के साथ यूज करते हैं तो आप वन हैंडेड मोड जो है यूज नहीं कर पाएंगे। ये एक बग्स है दोस्तों, क्योंकि सभी यूजर जो है फुल स्क्रीन गेस्चर मोड जो है यूज नहीं करते हैं, तो उन लोग वन हैंडेड मोड जो है यूज नहीं कर पाएंगे। अगर आप अभी वन हैंडेड मोड जैसे ही ऑन करते हैं वर्चुअल बटन या नेविगेशन बटन में रहकर, तो आपको यहाँ पर रिकमेंड करता है कि आप full screen gesture mode on कीजिए, तभी आपको वन हैंडेड मोड जो है ऑन देखने को मिलता है। अगर आप बटन मोड में आते हैं तो आपको वन हैंडेड मोड जो है ऑफ देखने को मिलता है। तो ये एक बग्स है, मे भी आगे आने वाले अपडेट में ये फिक्स हो जाए। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंजेस या फीचर्स की, तो यहाँ पर दोस्तों जो एंड्रॉयड 12 में मटेरियल यू का फीचर्स देखने को मिलता था वो यहाँ पर अब देखने को मिल रहा है Realme UI 3.0 के अपडेट के बाद। अगर आप देखेंगे डिजिटल वेलबींग में तो यहाँ पर आपको मटेरियल यू का फीलिंग या फीचर्स देखने को मिल जाता है, लुक्स देखने को मिल जाता है। इसी के साथ अगर आप प्राइवेसी डैशबोर्ड को देखेंगे तो यहाँ पर भी आपको मटेरियल यू का फीचर्स या फील देखने को मिल जाता है। इसी के साथ अगर आप स्टॉक कीबोर्ड या जी कीबोर्ड यूज करते हैं तो यहाँ पर भी आपको मटेरियल यू का फीचर्स या लुक्स देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले फीचर्स की, तो वो आपको मिलता है सेटिंग के अंदर सिस्टम सेटिंग में स्क्रीन रिकॉर्डिंग का। यहाँ पर दोस्तों अगर आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हैं तो पहले दोस्तों आपको 60 FPS तक का स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ऑप्शन देखने को मिलता था, लेकिन Realme UI 3.0 के अपडेट के बाद आपको यहाँ पर फ्रेम रेट जो है 30 FPS तक अभी देखने को मिलता है। 60 FPS को यहाँ पर से रिमूव कर दिया है। इसी के साथ सिस्टम सेटिंग के अंदर ही आपको पावर मेनू का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जैसे ही ओपन करेंगे आपको यहाँ पर स्मार्ट डिवाइस को शो कराना है पावर मेनू में या ऑफ रखना है, वो यहाँ पर से ऑन ऑफ कर सकते हैं। अगर आप ऑन करते हैं तो आपको कुछ इस टाइप से पावर मेनू देखने को मिलता है, जहाँ पर आप स्मार्ट डिवाइस को कंट्रोल कर सकते हैं। और अगर आप इस फीचर्स को ऑफ रखते हैं तो आपको नॉर्मल ओल्ड वाला ही पावर मेनू का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलता है। तो ये रहा इस अपडेट का Full Review, जहां पर आपको फीचर्स बग्स के बारे में बताया हूं। फिर भी दोस्तों आपके मन में कोई भी सवाल हो तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।